नमस्कार, हिमाचल प्रदेश आज के मुख्य समाचारों में आप सभी का स्वागत है। चैनल पर अगर आप नहीं तो हिमाचल प्रदेश की हर ताज़ा और बड़ी खबर पाने के लिए कृपया करके अभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। हिमाचल प्रदेश सरकार की ओर से भाजपा कोर ग्रुप की बैठक में जो है वो बहुत सारे अहम मुद्दों पर चर्चा हुई, जिसमें कुछ एक मंत्रियों को बदलने की कवायद भी यहाँ पे अब शुरू हो जाएगी, क्योंकि चुनावी वर्ष है और सरकार जो है वो हर तरफ से अब जोर लगाने की यहाँ पे कोशिश ज़रूर करेगी। दूसरी तरफ हिमाचल प्रदेश में आईटीआई और पॉलिटेक्निक पर बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। आपको बताते चलें कि हिमाचल प्रदेश में आईटीआई काउंसलिंग में पचास फीसदी सीटें खाली रह गई हैं और अब बाहरी राज्यों के युवाओं को भी जो है वो आईटीआई काउंसलिंग में मौका दिया जाएगा। और दूसरी तरफ पॉलिटेक्निक की बात करें तो अगर आपने एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं दिया था फिर भी आप जो है वो हिमाचल प्रदेश के विभिन्न पॉलिटेक्निक संस्थानों में एडमिशन डायरेक्ट ले सकते हो। ये भी यहाँ पे बड़ा फैसला इस बार लिया जा रहा है, क्योंकि इन तरह के प्रोफेशनल कोर्सेज में जो है वो अब ज़्यादातर अभ्यर्थी जो है वो इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं। दूसरी तरफ आपको बता दें चलें कि हिमाचल प्रदेश में जो है वो यहाँ पर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष ने जो है वो सात ब्लॉकों की कार्यकारिणी को जो है भंग किया है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में लगातार जो है वो गुटबाजी बढ़ रही है। इसके मद्देनज़र जो है वो प्रदेश प्रभारी की ओर से ये निर्देश भी जारी किए गए थे और उसी तत्काल प्रभाव से जो है ये फैसला हिमाचल प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष द्वारा लिया गया है। दूसरी तरफ हिमाचल प्रदेश के तीन शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाएगा, जिसमें शिक्षा मंत्रालय की ओर से सूची भी जारी की गई है, जिसमें आपको बताते चलें कि युद्धवीर टंडन, वीरेंद्र कुमार और अमित कुमार का नाम शामिल है। शिमला और चंबा जिला से चयनित ये शिक्षक जो है वो पाँच सितंबर को राष्ट्रपति भवन में सम्मानित किए जाएंगे। दूसरी तरफ हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग का अपना नया अध्यक्ष मिल गया है। आईजी इंटेलिजेंस रामेश्वर जो है वो लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। और आपको बताते चलें कि वो जो हैं वो शुक्रवार सुबह साढ़े नौ बजे राजभवन में अध्यक्ष और नए सदस्यों को शपथ जो है वो दिलाई जाएगी। हिमाचल प्रदेश की अन्य खबरों की ओर बात करेंगे तो Himachal Pradesh staff selection commission recruitment में जो है वो बड़ा फैसला लिया गया है, जिसमें बिना किसी लिखित परीक्षा के जो है वो दस्तावेजों के आधार पर और दस्तावेजों के सत्यापन के आधार पर जो है वो छः पोस्ट कोड की भर्ती जो है वो हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग द्वारा की करवाई जाएगी। दूसरी तरफ हिमाचल प्रदेश में हाई अलर्ट भी जारी किया गया है। अब ये हाई अलर्ट किसको लेकर जारी किया गया, आपको बताते चलें कि टोमेटो फ्लू नामक एक बीमारी जो है वो हिमाचल प्रदेश में दस्तक दे दी है। आपको भले ये मजाक लगेगा, परंतु आपको बताते चलें कि इसके लिए एडवाइजरी भी जारी कर दी गई है हिमाचल सरकार द्वारा, और इसमें जो है वो दस साल तक के बच्चों को ये टोमेटो फ्लू जो है हो सकता है। इसके लिए जो है वो अलर्ट पे हिमाचल अब हो चुका है। दूसरी तरफ हिमाचल प्रदेश में चर्च के दो दोषियों को दस दस साल की सज़ा सुनाई गई है और एक एक लाख रुपए जुर्माना भी किया गया है। हिमाचल प्रदेश में बारिश का भी अलर्ट जारी किया गया है और नदी नालों से दूर रहने की सलाह जो है सभी लोगों को दी गई है। और हिमाचल में बात करें अटल पेंशन योजना की तो इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक जो है वो इसकी जो है वो बढ़ाई गई है अवधि। दूसरी ये सम्मेलन में फैसला हुआ है। हिमाचल प्रदेश ये थी महत्वपूर्ण खबरें। उम्मीद करता हूँ ये खबरें आपको अच्छी लगी तो ऐसी खबरों के जुड़े हमारे साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइए। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।